हेलो दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। और लास्ट वीडियो में हमने बात कर ली थी, जैसा कि आपने देखी होगी अगर वो video, section one of the companies act 2013 की हमने बात करी थी और काफ़ी अच्छी वीडियो निकल के आई थी, वो भी काफ़ी अच्छी एनालिसिस हुई उसमें। तो आज हम इस वीडियो में सेक्शन टू की बात नहीं करेंगे, क्योंकि देखिए सेक्शन टू जो है वो चैप्टर वन के अंदर ही है companies act 2013 के, लेकिन चैप्टर जो सेक्शन टू है उसमें कई सारे क्लॉजेस हैं और क्योंकि उसमें कई सारी डेफिनेशंस दे रखी हैं बहुत सारे टर्म्स की, तो वो हम जो है इस तरह से करेंगे कि जब जब जिस जिस सेक्शन में हमें लगेगा कि हाँ इस वर्ड का मतलब अब समझाना चाहिए, सो सेक्शन टू को हम एंट्री दिलवाएंगे तब तक जब जब उसकी ज़रूरत पड़ेगी। ओके, अब देखिए जो हमारा, मैंने आपको बताया था कि जो हमारा companies act 2013 है उसमें 29 चैप्टर्स हैं और हर चैप्टर के अंदर कई सारे सेक्शंस हैं। तो वहाँ पे जो हमारा चैप्टर वन है, हमने बात करी थी वहाँ पे, उसमें केवल दो सेक्शंस हैं, सेक्शन वन और सेक्शन टू। और याद कीजिए हमारे चैप्टर वन का नाम क्या था, प्रिलिमिनरी। ओके, now अब जो सेक्शन थ्री है वो Companies Act के कौन से चैप्टर में फॉल करता है, चैप्टर टू। अब देखिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, इस चैप्टर के बारे में थोड़ी सी हम बात करते हैं एक मिनट, और फिर सेक्शन थ्री जो हमारा आज का इसमें टारगेट है, जिसमें हम बेसिकली types of company, जो Companies Act 2013 ने कहा है कि कितने तरह की कंपनी हो सकती हैं बेसिकली, तो वो हम बात करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जो हमारा चैप्टर, ये जो हम स्टार्ट करेंगे आज सेक्शन थ्री, वो हमारे कौन से चैप्टर में फॉल करता है Companies Act 2013 के चैप्टर टू। ठीक है, तो अब जो हमारा चैप्टर टू है उसका एक बार स्ट्रक्चर देखिए आप, इसके अंदर है सेक्शन थ्री से लेकर ट्वेंटी टू तक। जो हमारा पहला चैप्टर था chapter one of the companies act 2013, उसके अंदर सेक्शन थे सेक्शन वन और टू। जो हमारा चैप्टर टू है उसके अंदर सेक्शन थ्री से लेकर ट्वेंटी टू तक। हर सेक्शन अपनी एक अपनी बात कहता है, लेकिन देखिए चैप्टर्स में बांटने का पर्पस क्या होता है कि जो सेक्शन थ्री से लेकर ट्वेंटी टू तक हैं वो कुछ एक बेसिक टॉपिक से रिलेटेड ही बातें करेंगे, और वो जो टॉपिक है वो हमें पता लगता है चैप्टर की हेडिंग से। जो हमारा चैप्टर टू है, जैसे चैप्टर वन की हेडिंग थी प्रिलिमिनरी, तो उसमें बेसिक बातें जो एक स्ट्रक्चर नेम वगैरह बताना था उसमें वो चीज़ें हमने बता दी। तो प्रिलिमिनरी बातें जो एक बेसिक बातें शुरुआत में बताई जाती हैं, तो उस हिसाब से उस चैप्टर का नाम रखा गया। यहाँ पे अब चैप्टर टू जो है उसकी हेडिंग है incorporation of company and matters incidental thereto. अब इसका मतलब क्या है, इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी का मतलब होता है कंपनी को एग्जिस्टेंस में लाना, उसको बर्थ देना लॉ की नज़रों में, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कंपनी की सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, यानी कि लॉ की नज़रों में कंपनी में अपने आप में एक पर्सन है और वो वो सारे काम कर सकती है जो एक नॉर्मल एक पर्सन जो है करता है। तो उस तरह से ही जो है कंपनी को देखा जाता है कि कंपनी प्रॉपर्टी होल्ड कर सकती है, कंपनी के खिलाफ केस हो सकता है, कंपनी भी किसी के खिलाफ केस कर सकती है, यानी कि मोस्ट ऑफ द चीज़ें जो एक इंडिविजुअल को देखा जाता है कि वो कर सकता है, वैसा ही जो है हम कहते हैं कि कंपनी को भी वो सारी चीज़ें करने की पावर्स हैं, क्योंकि उसको भी पर्सन माना जा रहा है। हालांकि वो नेचुरल पर्सन नहीं है, उसको लॉ की नज़रों में पर्सन माना जा रहा है केवल, तो इसलिए उसको हम कहते हैं आर्टिफिशियल पर्सन, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे हमने ये बात करनी है कि जो हमारा चैप्टर 2 है वो incorporation of company and matters incidental thereto, यानी कि उसको जो इर्द गिर्द और जो मैटर्स हैं, सपोर्टिंग मैटर्स हैं, उनकी बात करेगा। तो बेसिकली हम यहाँ पे बात करेंगे कि एक कंपनी को बनाने में, एक कंपनी को लॉ की नज़रों में फॉर्म करने में, बर्थ करने में जितने भी प्रोसेस जो लगेगा और उसके बाद जो इनकॉर्पोरेशन के बाद की जो कंप्लाइंसेज, यानी कि जो कानूनी जो और चीज़ें जो है हमें कंप्लाई करनी है, यानी कि फुलफिल करनी है, तो वो चीज़ों के बारे में चैप्टर 2 बात करेगा, ठीक है। मैं आपको एक गोल्डन एडवाइस देना चाह रहा हूँ पूरे Companies Act के लिए। आप कभी भी ना सिंपली ये नहीं देखिए एक्ट को पढ़ते वक्त कि हाँ ये चीज़ है और इस चीज़ को हमें पढ़ना है, समझना है, और इस चीज़ को जो है हमें अपना दिमाग नहीं लगाना, हमें अपने दिमाग को दबा के डम करके सिंपली इसको पढ़ना है। आप कभी भी ऐसा मत सोचिए। आप ना अपना एक एटीट्यूड ऐसे रखिए लॉ को पढ़ते वक्त कि पहली बात तो बेर एक्ट से पढ़िए, और दूसरी बात बेर एक्ट जब आप पढ़ें तो ऐसा इमेजिन करिए, ऐसा जो है कहीं ना कहीं विजुलाइज कीजिए कि ये आपके सामने ना आ, किसी ने, आपके जूनियर ने ये लॉ बना के भेजा है जो हमें इंडिया के लिए हम बना रहे हैं, आपके जूनियर ने आपको भेजा है और आप इसको रिव्यू कर रहे हैं। रिव्यू करते वक्त आपके पास पूरी पावर है कि अगर आपको कोई चीज़ इलॉजिकल लगती है तो उस चीज़ को आप जो उठाइए, ठीक है। इससे क्या होगा, आप अपने दिमाग को डंप नहीं करेंगे, उल्टा हर वो चीज़ जो आपको जिस पे लगेगा क्वेश्चन करना चाहिए उस पर आप क्वेश्चन करेंगे। अब यहाँ पे आप अपने टीचर से क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन एक एटीट्यूड चेंज से ये हो जाएगा कि पहली बात आप अपने दिमाग को डंप नहीं करेंगे और एक्टिवली जो है रीड करेंगे उस चीज़ को, क्योंकि आप ये सोचेंगे कि क्योंकि मैं इस चीज़ को रिव्यू कर रहा हूँ तो मैं, मुझे कोई भी चीज़ इलॉजिकल लगी तो उस चीज़ को मैं जो है मार्क करके उसको सवाल उठाऊंगा कि ये चीज़ यूँ इसलिए इस तरह से क्यों बनाई गई है। ओके, ठीक है। अब इस चैप्टर के देखिए जो भी चैप्टर्स हैं Companies Act 2013 में, उनसे रिलेटेड गवर्नमेंट है, और यहाँ पे गवर्नमेंट का मतलब है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स इस एक्ट के लिए, तो उसको पावर दी गई है कि हाँ आप रूल्स बना सकते हो। जर्नली जो रूल्स बनेंगे, जर्नली ध्यान से सुनिए, जर्नली कह रहा हूँ केवल, जो रूल्स बनेंगे उसका पैटर्न ये होगा, companies, okay, bracket start, name of the chapter, यानी कि वो जो रूल्स जिस चैप्टर के सेक्शंस के लिए बनाए जा रहे हैं उस चैप्टर का नाम, जर्नली कह रहा हूँ, अंदर जो है आपको दिखेगा ब्रैकेट के अंदर, और उसके बाद जो है ब्रैकेट बंद रूल्स कॉमा जिस साल में वो रूल्स आए हैं उस साल का जो है लिखा होगा, वो फिगर लिखी होगी 2014, 16, 18, कोई भी फिगर हो सकती है। मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि जर्नली, क्योंकि कई बार जो है, क्योंकि हमें Companies Act में जो है गवर्नमेंट को इस तरह से पावर दे रखी है कि वो किसी भी मैटर पे रूल्स बना सकते हैं। जनरली जब गवर्नमेंट जो है रूल्स बनाती है तो वो चैप्टर के लिए रूल्स बनाती है, लेकिन हाँ अगर कभी-कभी उसको एक बहुत ही छोटे एक स्पेसिफिक मैटर पे भी रूल बनाने की ज़रूरत लगती है तो वो ब्रैकेट के अंदर आपको तब चैप्टर का नाम नहीं, उस स्पेसिफिक मैटर का नाम दिखेगा। जैसे for example C S R policy है, सी एस आर कमेटी है, उसके लिए स्पेसिफिक रूल्स बना रखे हैं, जबकि उस चैप्टर का नाम जिसके अंदर वो सेक्शन फॉल करता है सेक्शन 135, उसका नाम सी एस आर पॉलिसी नहीं है, उसका नाम तो उस चैप्टर का नाम तो अकाउंट्स ऑफ कंपनीज है। तो आइडियली तो ब्रैकेट के अंदर अकाउंट्स ऑफ कंपनीज लिखा आना चाहिए था, लेकिन अकाउंट्स ऑफ कंपनीज के लिए जनरली हमने सेपरेट रूल्स बना रखे हैं, लेकिन सी एस आर के लिए क्योंकि हमें और स्पेसिफिक और ज़्यादा अच्छे से रूल्स बनाने थे, काफ़ी ज़्यादा इसके लिए हो गया होगा मैटर, तो इसलिए उसके लिए स्पेशली जो रूल्स बने हैं सी एस आर के लिए अलग बने हैं। मैं ये समझाना चाह रहा हूँ आपको कि रूल्स जब आप देखेंगे ना तो ये मत गांठ बांध लीजिएगा कि यार कंपनीज और ब्रैकेट के अंदर तो चैप्टर का नाम ही दिखेगा। नहीं, हमने गवर्नमेंट को पावर देते वक्त ये कभी नहीं कहा है कि चैप्टर के लिए आप हमेशा रूल्स बनाओगे, आप किसी भी एक टॉपिक के लिए भी रूल्स बना सकते हो, ठीक है। अब जो हमारा चैप्टर 2 है Companies Act 2013 का, जिसके अंदर सेक्शन है 3 से 22 तक, उसमें उसके रिगार्डिंग कभी भी अगर कोई हमें फॉर्म फाइल करना है तो अब जो है नई Companies Act यानी कि Companies Act 2013 में क्या है, चैप्टर के हिसाब से फॉर्म का नाम जो है किस कुछ कनेक्टिविटी डालने के लिए रखा गया है। तो जैसे ये चैप्टर का नाम क्या है, incorporation of company and matters incidental thereto, तो इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी फॉर्म्स हैं उनका जो नाम है उस तरह से शुरू होगा, I N C one, I N C two, I N C three, I N C ten, twelve, eleven, fifteen, इस तरह से, ठीक है। पहले क्या था, Companies Act 1956 में सीधा नंबरिंग चलती थी, form 1, form 2, form 100, form 120, chapter के लिए अलग से नाम नहीं रखा गया था फॉर्म का, वहाँ पूरे एक्ट के लिए फॉर्म की गिनती थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा और उसको ल्यूक्रेटिव अट्रैक्टिव अच्छे से बनाने के लिए, उस चीज़ को कनेक्टिविटी लाने के लिए चैप्टर का जो नाम है उससे मिलता जुलता जो हमने फॉर्म का नाम रखने की सोची है, ठीक है। तो यहाँ पे I N C incorporation का जो शुरू के 3 लेटर्स उठाए हैं, ओके। इसमें जो है बेसिकली हमने बेसिक बात तो कर ली है। ये बात जो है हम कोई भी जब चैप्टर स्टार्ट करते हैं ये तब हम करते हैं कि उस चैप्टर के अंदर कितने सेक्शंस फॉलो हो रहे हैं, उस चैप्टर का नाम क्या है और जो है उसके रूल्स किस तरह से बनाए गए उनका नाम क्या है और फॉर्म्स का नाम क्या है, ठीक है। तो इस चैप्टर में हमें शुरुआत में बात करनी थी, हमने इस वीडियो में कर ली। अब आगे के जो सेक्शंस हैं हमें बार बार इस चीज़ को रिपीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ओके। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं chapter 2 of the Companies Act 2013 और उसमें जो हमारा सेक्शन 3 है, सेक्शन 3 की हेडिंग है Formation of company. तो ऑब्वियसली ये हमें जो एक बेसिक बात बताएगा, इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी बोल लो या Formation of company बोल लो, उसके रिगार्डिंग। तो ठीक है, हम देखते हैं कि उसमें क्या लिखा है, ठीक है। तो हर सेक्शन की, क्योंकि आप बेयर एक्ट पढ़ रहे हैं मैं मान रहा हूँ, तो हर सेक्शन, हर चैप्टर की हेडिंग तो हमें पढ़नी पढ़नी है, लेकिन अब चैप्टर के अंदर तो हमें एक्चुअली तो सेक्शंस पढ़ने हैं, तो सेक्शन की भी हेडिंग दी होती है, तो उसको भी अगर आप पहले ही पढ़ लोगे तो आपको कोई कंफ्यूजन बाद में राइज नहीं होगी कि ये बेसिकली पूरा सेक्शन बना ही किस चीज़ के लिए।
तो जैसे सेक्शन 3 की हेडिंग है Formation of company, यानी कि हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसमें हम जो भी चीज़ पढ़ेंगे वो एक कंपनी को फॉर्म करने के लिए जो ज़रूरी बातें हमें सबसे पहले पता होनी चाहिए उसके बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। ओके, सेक्शन 3 अगर आप बेयर एक्ट देखें तो पहली बात तो इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसके अंदर दो सबसेक्शंस हैं। सेक्शन 3 के अंदर जो भी बातें हैं उसको हम कहते हैं सबसेक्शंस, ठीक है। नॉर्मली जनरली हम सबसेक्शंस कहते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक ओवरऑल स्ट्रक्चर बता रहा हूँ, पहले हमें सारा नहीं पढ़ना है इसके अंदर सेक्शन 3, लेकिन एक ओवरऑल स्ट्रक्चर मैंने जैसे सेक्शन 1 के लिए बताया था कि उसमें 4 सबसेक्शंस हैं, वैसे ही मैं यहाँ पे पहले ही बताऊँ तो जो हमारा सेक्शन 3 है उसके अंदर ध्यान से सुनिएगा, दो, दो सबसेक्शंस हैं और जो पहला सबसेक्शन है उसके अंदर 5 प्रोविज़ो हैं, ठीक है। अब प्रोविज़ो क्या होता है, प्रोविज़ो को शॉर्ट में मैं बात करूँ तो जब आप कोई बात कह देते हैं तो उसके बाद जब आप कोई बात जो आपको लगता है कि कोई एक स्पेशल बात है जो, अ, एक बात को पूरा करने के लिए एक और बात आपको बतानी ज़रूरी है, तब जाके एक पूरी बात क्लियर होगी। तो वो जो सेकंड बात आप कहते हैं जो एक तरह से, अ, एक कंडीशन सी लगाती है या फिर जो एक थोड़ा सा आपको सतर्क करती है, चौकन्ना करती है कि ये बात जो आपने यहाँ तक पढ़ी वो आधी बात थी, आप जो इसके नीचे हम जो प्रोवाइजो में जो कहते हैं वो, वो उस बात को पूरा करता है। यानी कि मैं बात कहना चाह रहा हूँ प्रोवाइजो भी एक प्रोविज़न ही होता है लॉ का, लेकिन प्रोवाइजो ऐसा प्रोविज़न होता है जो, अ, एक वहाँ तक बात अधूरी होती है। प्रोवाइजो में जब हम प्रोवाइजोस पढ़ लेते हैं सारे तो बात एक्चुअली पूरी होती है। प्रोवाइजोस में जनरली कंडीशंस आती हैं या कभी-कभी कोई चीज़ हमें जो स्पेशली ध्यान रखनी है उस तरह की चीज़ें भी जो है प्रोवाइजो की लैंग्वेज में लिखी जाती हैं। तो प्रोवाइजो को बेसिकली आप हाउ एवर भी बोल सकते हो कि हाँ आप ये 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 पढ़ रहे हो और अचानक से प्रोवाइजो आ गया, इसका मतलब ये है कि ये जो सारी आपने आप बातें ऊपर पढ़ी ये तो ठीक है करनी है ही, लेकिन साथ में स्पेशली आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना ही रखना है जो प्रोवाइजो में बताई गई हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा प्रोवाइजो भी एक तरह की प्रोविजन ही होती है लॉ की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है और कुछ कंडीशंस हैं जिनको हमें थोड़ा सा हाईलाइट करना है तो उसको हम अलग से प्रोवाइजो करके लिखते हैं, ठीक है। उसकी लैंग्वेज होती है प्रोवाइडेड that, फिर उसके और आगे जो और प्रोवाइजो देने तो उसकी लैंग्वेज होती है प्रोवाइडेड फर्दर that या फिर प्रोवाइडेड ऑल्सो that, ठीक है। ओके, तो बेसिकली जो हमारा सेक्शन 3 है उसके अंदर दो सबसेक्शंस हैं और जो पहला सबसेक्शन है उसमें 5 प्रोवाइजोस भी हैं, यानी कि उसमें बहुत सारी और भी बातें हैं, कुछ इस तरह से जो है मतलब सिचुएशंस बताई गई हैं, उन सिचुएशन को कैसे डील करना है उसका आंसर भी जो है कई बार आपको प्रोवाइजो में मिलता है, ठीक है। ओके, यहाँ पे इस वीडियो में हमें जो एक छोटी सी जो बात कवर करनी है सेक्शन 3 की, आ, वो हम जो है स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमें सेक्शन 3 सबसेक्शन 1 जो है वो बताता है, उसकी लैंग्वेज ये है, a company may be formed for any lawful purpose. ठीक है, पहली बात तो कोई भी, कोई भी बिजनेस जो होगा वो एक लॉफुल पर्पस के लिए होगा। आप ऐसा कोई बिजनेस नहीं कर सकते जो सरकार ने इलीगल बोल रखा है, जो लॉ की, अ, तरफ से जो है वो, अ, चीज़ जो है अलाउड नहीं है, प्रोहिबिटेड है, लेकिन फिर भी आप वो करना चाह रहे हो, ऐसा नहीं कर सकते। तो ये तो ऑब्वियस बात थी, कॉमन सेंस की बात थी। देखिए मैं फिर कह रहा हूँ, आप लॉ को पढ़ते वक्त ये मत सोचो कि भाई ये तो बन के तैयार हो गया, हमें तो सिंपली पढ़ना है, चाहे लॉजिकल लगे या लॉजिकल लगे। आपको अगर कोई चीज़ इलॉजिकल लगे भी तो अपने पास वो चीज़ नोट करते जाओ, वो सवाल पूछो अपने, आ, साथी जो, आ, सहपाठी हैं उनसे, या जो है टीचर से, या आपके जो है जो प्रोफेशनल्स जिनके, आ, नोन में आपके अगर कोई हैं तो उनसे। तो जो है अल्टीमेटली या तो आपको उस चीज़ का रीज़न मिल जाएगा, या जो है कहीं ना कहीं अगली बार जब अमेंडमेंट आएगी लॉ में तो जब वो चीज़ ठीक होगी तो आप उस चीज़ को अच्छे से अप्रिशिएट कर पाओगे कि हाँ यार ये चीज़ इलॉजिकल थी, मुझे भी पता था, और तभी ये चीज़ जो अमेंडमेंट के थ्रू अब चेंज कर दी गई है। ठीक है, तो उससे आप एक्टिवली लर्न करोगे और आपको चीज़ें लर्न नहीं करनी, रटनी नहीं पड़ेंगी। ठीक है, तो हमारा जो सेक्शन 3 है वो स-, उसका सबसेक्शन 1 यही बात कहता है कि लॉफुल पर्पज़ के लिए जो है बिजनेस करने के लिए आप कंपनी बना सकते हो। उसके बाद ये कहता है, अ, जो क्लॉज है वो कहता है अगर आप public company बनाना चाह रहे हो तो आपको 7 या उससे ज़्यादा लोग जो है एटलीस्ट चाहिए। या दूसरा क्लॉज कहता है बी क्लॉज कि लेकिन यदि आप एक private company बनाना चाहते हो तो 2 लोगों से भी काम चल जाएगा, यानी कि एटलीस्ट 2 लोग जो है चाहिए, और ऐसा नहीं कि 7 लोग या 6 लोग होंगे तभी private company बन सकती है, 2 लोगों से भी private company बन सकती है। ठीक है, अब जो तीसरा क्लॉज है बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनिएगा। लिखा है ऊपर की जो लैंग्वेज है, company may be form for any lawful purpose by A clause, B clause, C clause कहता है by one person where the company is to be formed to be a one person company, that is to say a private company. अब यहाँ पे कंफ्यूजन स्टार्ट हो जाती है। लॉ ने 3 क्लॉजेस बांटे हैं कि कंपनी जो आप इस इस तरह से बना सकते हो, प्राइवेट public company 7 लोगों से बना सकते हो मिलके एटलीस्ट, private company 2 लोगों से, और यदि आप वन पर्सन कंपनी बनाना चाहते हो तो आप एक ही बंदा जो है, अ, एक ही बंदा उस कंपनी को जो है स्टार्ट कर सकता है, वन पर्सन कंपनी को। यहाँ पे कंफ्यूजन ये राइज होती है कि हम समझने लग जाते हैं कि कंपनी जो है लॉ के हिसाब से, Companies Act के हिसाब से कितने तरह की हो गई, क्योंकि 3 क्लॉज दिख रहे हैं तो यानी कि 3 तरह की कंपनी हो गई, यानी कि 3 तरह की कंपनी, अ, देखता है Companies Act 2013। लेकिन यहीं पे जो है गलती हो जाती है, और शुरुआती सेक्शंस की जो गलती होती है वो आप आगे के सेक्शन पढ़ते वक्त भी लगाओगे तो वो पूरा इंटरप्रिटेशन ही ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे जब हम पूरा पढ़ते हैं, जैसा मैंने अभी पढ़ा भी था, तो लिखा है कि a company may be formed for any lawful purpose by one person where the company is to be formed to a one person company, that is to say, ध्यान से, that is to say a private company.
इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि लॉ की नज़रों में कंपनी तीन तरह की नहीं है, कंपनी दो ही तरह की है। उसको लॉ या तो सबसे पहले प्राइमरीली कह रहा हूँ मैं, प्राइमरीली जो है लॉ की नज़रों में कंपनी दो ही तरह की होगी, या तो वो public company होगी या वो private company होगी। अब लेकिन आपका सवाल होगा कि मैं अगर ओपीसी बनाना चाह रहा हूँ अकेले तो जो है वो किस तरह की कंपनी में फॉलो होगी? तो लॉ ने ही अगर आप ध्यान से पढ़ो तो उसका जवाब दे दिया है कि ओपीसी के प्रोविजन शायद अलग से चलें, कुछ कुछ जगह पे उसको प्रिविलेजेस मिलें, लेकिन ओपीसी भी बेसिकली किस तरह की कंपनी होगी? ओपीसी भी जो है एक private company होगी, ठीक है। तो अब मैंने ये क्यों कहा कि प्राइमरीली Companies Act के हिसाब से दो ही तरह की कंपनी होती हैं, क्योंकि आपने तो और भी वर्ड सुने होंगे, holding company, subsidiary company, government company, small company, dormant company. तो आपके हिसाब से तो यानी कि कंपनी दस बारह तरह की होनी चाहिए, क्यों? लेकिन एक्चुअली वो जो नाम आ रहे हैं होल्डिंग कंपनी, सब्सिडरी कंपनी, वो उन कंपनी के फीचर्स या नेचर ऑफ कंपनी के हिसाब से आ रहे हैं। जैसे बैंकिंग कंपनी हम बोल देते हैं, इंश्योरेंस कंपनी, उस, वो उस तरह से नाम दिए गए हैं, फीचर्स में फॉलो हो गया है, क्योंकि वो कुछ कंडीशंस फुलफिल कर रहा है वो, या वो कुछ फीचर्स जो है फुलफिल कर रहा है, तो जाके उसको एक एडिशनली हमने एक और नाम से पुकार रहे हैं। पर लॉ की नज़रों में, Companies Act 2013 की नज़रों में उसने सेक्शन 3 में ही बता दिया है कि अगर इस एक्ट के थ्रू जब भी आप कंपनी बना रहे हो तो सबसे पहले उसे किस नज़र से देखा जाएगा कि या तो वो public company है या फिर वो कौन सी private company है। उसके बाद जब ये सेटल हो जाएगा मामला कि वो public company है या वो private company है, उसके बाद फीचर्स के बेसिस पे या कौन सी कंडीशंस वो सेटिस्फाई कर पा रही है, उसके बेसिस पे कोई और टैग उसके साथ जुड़ेगा, स्मॉल कंपनी का, डॉर्मेंट कंपनी का या होल्डिंग कंपनी का, तो वो बात की बातें हैं। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ लॉ के हिसाब से, Companies Act 2013 के हिसाब से प्राइमरीली सबसे पहले जो दो सांचे हैं वो दो ही हैं types of company बांटने के, या तो public company या private company, ठीक है, ओके। तो फिलहाल सेक्शन 3 देखिए, सेक्शन 3 को अगर आप देखोगे ना बेयर एक्ट में एक पेज का भी नहीं है, मतलब अगर उसको आप प्रिंट करो एक ही पेज का भी नहीं है वो, लेकिन उसको अगर हम एनालिसिस करें तो ये जितनी भी बात अभी हमने समझी वो 3-4 लाइनों की थी। तो मैं जल्दबाजी नहीं कर रहा, मैं इस वीडियो में केवल इतनी तक ही छोड़ रहा हूँ कि हाँ इसी चीज़ को अगर आप समझ चुके हो कि हाँ एक चैप्टर का बेसिक स्ट्रक्चर किस तरह से होता है, उसके रूल्स, फॉर्म्स और किस तरह से हमें जो इंटरप्रिटेशन करना स्टार्ट करना है जब हम किसी भी लॉ को पढ़ते हैं, तो वो सारी बात हमने इसमें डिस्कस करी। और उसके अलावा हमने एक हल्का सा एक पुश देने के लिए सेक्शन 3 स्टार्ट करने के लिए हमने उसकी जो शुरुआती बात है कि types of company companies act 2013 के हिसाब से कितने तरह की होगी प्राइमरीली, तो वो हमने बात क्लियर कर ली।
क्लियर करते चलना है, हम जो बात करेंगे क्लियर करते चलेंगे हम, ठीक है, चाहे वो थोड़ा सा 5 मिनट उसमें एक्स्ट्रा लग जाएंगे लेकिन क्लियर करते चलेंगे। तो इसलिए इस वीडियो में हम इतना ही करते हैं। बाकी जो और बातें हैं, क्योंकि बहुत सारी कंडीशंस होती है जब आप एक कंपनी को इनकॉर्पोरेट करना चाहते हो, तो आगे यही लिखा है कि प्राइमरीली आप ये दो तरह की कंपनी हो गई, या तीसरा जो है private company का एक टाइप है ओपीसी। आप जिस भी तरह से इनकॉर्पोरेट करना चाहते हो, जिस भी तरह की आप कंपनी बनाना चाहते हो, आप बना सकते हो। और जो है लास्ट में लिखा है कि उसकी जो बहुत सारी कंडीशंस है इनकॉर्पोरेशन की, जो इस पूरे चैप्टर यानी कि चैप्टर 2 में बताई हुई है, सेक्शन 3 से लेकर 22 तक में, तो वो आपको जो है कंप्लाई करनी है, यानी कि फ-, फुलफिल करनी है। तो वो कर लोगे जब आप, तो आप जो है कंपनी जो आपकी इनकॉर्पोरेट हो जाएगी। तो ये, ये एक बहुत बड़ा लंबा एक जर्नी है कि जो अपने यहाँ पे चैप्टर 2 है वो कई सारी वीडियोस में हम आराम आराम से आराम आराम से कवर करेंगे, ठीक है। अब अगली वीडियो का लेकिन मैं टॉपिक बता देता हूँ। अगली वीडियो में हम स्पेशली बात करेंगे ओपीसी की, ठीक है। और उसके अगली वीडियो को मैं बता देता हूँ, उसके अगली वीडियो में हम थोड़ा सा और डीपली समझेंगे public company और private company के डिफरेंस को, ठीक है। तो अगली दो वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे वो हमने बात कर ली। और public company और private company के मीनिंग को डिस्कस करते वक्त बेसिकली हम किसको रेफर करेंगे, किसको, सेक्शन 2 को। मैंने आपको कहा सेक्शन 2 तब तब हम रेफर करेंगे जब कोई ऐसा कॉन्टेक्स्ट आ जाएगा कि कोई ऐसा वर्ड आ जाएगा जिसकी डेफिनेशन दे रखी है इस एक्ट में, ठीक है। तो अगले, अ, दो वीडियो की हमने बात कर ली कि हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे अगले दो वीडियोस में। ज़रूर आप पिछली वीडियो जो सेक्शन 1 थी वो ज़रूर देखिएगा, और ये वाली वीडियो आपने देख ली, बहुत बहुत शुक्रिया आप यहाँ तक आप देख रहे हैं। और आगे की जो वीडियोस हम डालेंगे ज़रूर उससे जुड़े रहिए। और अगर आपको इस चैनल की वीडियोस अच्छी लग रहे हैं तो ज़रूर आप सब्सक्राइब कीजिए, और कोई भी फीडबैक हो तो ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। थैंक यू सो मच, शुक्रिया।